माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में किसी भी नाम के साथ मिस्टर, Mrs या Miss को कैसे ऐड किया जाता है। मेरे पास दो टेबल है और इसमें डिटेल है कस्टमर Name, जेंडर और न्यू कॉलम। न्यू कॉलम के अंदर हम यूज़ करेंगे if function और एक दूसरा टेबल है जहाँ पे हमने कस्टमर Name, जेंडर और मैरिटल स्टेटस, इनके साथ हमने क्या करना है, कंडीशनल फॉर्मेट के ज़रिए से मिस्टर या Mrs को ऐड करना है। नंबर वन टेबल के ऊपर हम if function का यूज़ करेंगे, is equal to if. If syntax का पहला आर्गूमेंट है लॉजिकल टेस्ट। लॉजिकल टेस्ट में हम जेंडर देंगे, यानी सी फोर में अगर double quotation start male double quotation close, अगर सी फोर में मेल है तो कॉमा डबल कोटेशन स्टार्ट, यहाँ पे क्या आ जाए M R dot space double quotation close. अब जहाँ पे मेल है वहाँ पे एम आर ऐड हो जाएगा, लेकिन ऐड हम कैसे करेंगे? ऐड के लिए हम एक साइन यूज़ करेंगे एंड का, जो कि एम आर को सेल एड्रेस के साथ जोड़ देगा। तो मैंने कस्टमर वाला सेल जिसका एड्रेस है बी फोर सेलेक्ट किया, कॉमा लगाना है, यानी अगर मेल नहीं है तो यहाँ पे एम एस लिख देंगे dot space double quotation close and इसको भी हम ऐड कर देंगे किसके साथ, कस्टमर Name के साथ, और ब्रैकेट क्लोज इंटर करना है। अभी आप देख सकते हैं फर्स्ट Name अली भट्ट जो कि मेल है, इसके साथ एम आर को ऐड कर दिया, और सेकंड निदा जो कि फीमेल है, इसके साथ एम एस को ऐड कर दिया गया। इसी तरह मज़ीद ऑप्शन, मज़ीद Name को हम if function के ज़रिए से ऐड कर सकते हैं। ये था हमारा पहला फंक्शन if function. Second में हमने यूज़ करना है कंडीशनल फॉर्मेटिंग। कंडीशनल फॉर्मेटिंग इससे आसान है, और अगर इसके क्राइटेरिया ज़्यादा हो फिर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है। तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग के लिए हमने जाना है सेकंड टेबल पे। यहाँ पे कस्टमर Name, जेंडर और मैरिटल स्टेटस। यहाँ पे डिफरेंट क्या है? डिफरेंट ये है कि अगर मैरिड है तो Mrs आ जाएं और अगर सिंगल है तो Miss आ जाएं। ये चीज़ इसमें डिफरेंट है। बाकी जो ऊपर किया हमने उसी तरह है, लेकिन यहाँ पे हमने as a conditional function use करना है।
यहाँ पे हमने एक कंडीशन देनी है और उसी कंडीशन के मुताबिक हमने फॉर्मेट सेट करनी है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग का पहला स्टेप ये है कि जिस डाटा के ऊपर आपने कंडीशन को अप्लाई करनी है उस डाटा को पहले सेलेक्ट करना है। For example customer name, gender या मैरिटल स्टेटस है, इसमें से मैं कंडीशन को अप्लाई करता हूँ कस्टमर Name के ऊपर। तो मैंने इसको पहले सेलेक्ट करना है, फिर जाना है होम टैब के अंदर कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे क्लिक करना है, न्यू रूल पे क्लिक करना है और use a formula to determine which cell to format, इसको सेलेक्ट करके नीचे फॉर्मेट वैल्यू के अंदर हमने इज इक्वल टू का साइन लगाना है और फिर हमने एक सेल को सेलेक्ट करना है जेंडर वाला, मेल फीमेल, और कीबोर्ड से एफ फोर को टू टाइम प्रेस करना है ताकि हमारे पास सिर्फ सी फ्रीज हो जाए, लॉक हो जाए और बाकी इसका जो कॉलम है वो आगे एक्सपेंड होता जाए। उसके बाद अगर सी ट्वेंटी वन बराबर है मेल का तो फॉर्मेट पे क्लिक करना है। इसका फॉर्मेट किस टाइप में आना चाहिए, कस्टम पे क्लिक करना है। इस जनरल को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे और यहाँ पे हम डबल कोटेशन स्टार्ट और फिर हम इधर लिखेंगे M R dot space double quotation close और आखिर में एट द रेट का साइन लगाना है और ओके करना है। दोबारा ओके कर दें। अभी आप देख सकते हैं जितनी भी मेल है हमारे पास कस्टमर Name है तो उसके साथ मिस्टर का जो प्रेडिकेशन Name है वो ऐड हो चुका है। पहला वाला मिस्टर अली जान, दूसरा मिस्टर बिलाल अहमद, और जो फीमेल है उसके लिए हम दोबारा कंडीशन अप्लाई करेंगे। हमारा कॉलम ऑलरेडी सेलेक्ट है, हम दोबारा जाएंगे कंडीशनल फॉर्मेट पे, कंडीशनल फॉर्मेट पे क्लिक करना है, न्यू रूल को सेलेक्ट करना है और यहाँ use a formula to determine which cell to format पे क्लिक करना है और यहाँ पे हम इज इक्वल टू टाइप करके जेंडर वाला सेल सेलेक्ट करना है और कीबोर्ड से टू टाइम एफ फोर प्रेस करना है। उसके बाद is equal to double quotation start female double quotation close और फॉर्मेट पे क्लिक करना है। अगर फीमेल है तो इसका फॉर्मेट किस टाइप में आना चाहिए, कस्टम फॉर्मेट पे क्लिक कर दें और यहाँ जनरल को सेलेक्ट करके हम लिखेंगे डबल कोटेशन के अंदर एम एस Mrs या Miss डॉट लगाना है, स्पेस डबल कोटेशन क्लोज और आखिर में एट द रेट का साइन लगाना है, ओके करना है।
दोबारा ओके करना है। अभी आप देख सकते हैं फीमेल के साथ एम एस और मेल के साथ एम आर, जो कि पूरे कस्टमर Name के साथ लग चुका है। और इस कंडीशन को हम मज़ीद डिटेल में अप्लाई कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मैरिड है उसके साथ भी मैसेज आया है, जो अनमेरिड है यानी जो सिंगल है उसके साथ भी मैसेज आई है। तो इसको हम मज़ीद अलग अलग कर देंगे, जो मैरिड है और अनमेरिड है। दोबारा कंडीशनल फॉर्मेट पे जाना है, न्यू रूल सेलेक्ट करना है, यूज़ फार्मूला, और यहाँ पे फार्मूला टाइप कर देंगे is equal to and, और यहाँ ब्रैकेट शुरू। हमने इधर दो कंडीशन लेनी है, इस वजह से हमने एंड लिया, सेल सेलेक्ट किया और कीबोर्ड से एफ फोर को टू टाइम प्रेस किया, is equal to double quotation के अंदर फीमेल लिख देंगे, double quotation close. Second condition देंगे comma double quotation start single double quotation close. अगर फीमेल है और सिंगल भी है तो इसका फॉर्मेट किस तरह आना चाहिए, कस्टम पे क्लिक करना है और इस सिंगल के लिए हम फॉर्मेट देंगे डबल कोटेशन स्टार्ट, यहाँ पे हम लिखेंगे miss M I double S double quotation close और एट the rate का साइन लगाएंगे और ओके कर देंगे। दोबारा ओके करना है। अब आप देख सकते हैं जो सिंगल है अनमेरिड है तो उसके साथ Miss लग चुका है और जो मैरिड है उसके साथ Mrs का हमने एम आर यूज़ किया है। एक दूसरा कंडीशन अप्लाई करते हैं, कंडीशनल फॉर्मेट पे जाते हैं, न्यू रूल पे क्लिक करना है, यूज़ अ फार्मूला पे क्लिक करना है और नीचे हम टाइप कर देंगे is equal to and bracket start. हमने एक सेल सेलेक्ट करना है फीमेल वाला और कीबोर्ड से टू टाइम एफ फोर प्रेस करना है, is equal to अगर इस सेल में फीमेल है डबल कोटेशन क्लोज कॉमा और दूसरा कंडीशन हम क्या देंगे मैरिड, और मैरिड भी है, कीबोर्ड से to time F four press करना है, is equal to यहाँ पे हम मैरिड कर चुके हैं या दोबारा लगाएंगे, मैरिड है, ब्रैकेट क्लोज, फॉर्मेट पे जाना है और कस्टम फॉर्मेट पे जाना है और यहाँ पे लिखेंगे फॉर्मेट डबल कोटेशन स्टार्ट M R S Mrs dot लगाना है और double quotation close at the rate का साइन लगा के ओके करना है और दोबारा ओके करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास जो एम एस था उसको मैंने चेंज किया एम आर एस Mrs दोनों एक ही आ, काम के लिए यूज़ होते हैं। मैंने इसको चेंज किया एम एस को एम आर एस और अभी हर एक का आइडेंटिफिकेशन अलग अलग हो गया Miss मिस्टर और Mrs. इसी तरह आप मज़ीद डॉक्टर इंजीनियर यानी जो रिस्पेक्ट के लिए यूज़ करते हैं या आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ करते हैं इसी तरह का नाम आप कंडीशनल फॉर्मेट में मल्टीपल टाइम यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नए वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको फ्री में मिल सके। हमारे कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री हैं। आपके लाइक और सब्सक्राइब से क्रिएटर को हौसला अफजाई मिलती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।